है हमारी BS English fifth semester के हवाले से। एक तो चीज़ उसमें हम देखेंगे कि कोर्स सिलेक्शन कैसे करनी है और कितनी करनी है और कितनी कर सकते हैं। और दूसरा ये है कि डिग्री ड्यूरेशन कितना होगा, यानी BS English में तो आप आए हैं लेकिन मज़ीद कितना पढ़ेंगे तो आपकी डिग्री कंप्लीट हो जाएगी। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं और उससे पहले आप हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की जो वीडियोस हैं मज़ीद आप तक आती रहें। और सिंपली आप यूट्यूब के ऊपर जाकर अगर VU khanpur लिखेंगे तो हमारा चैनल आपके सामने आ जाएगा और आपको ऑलमोस्ट हर टॉपिक के ऊपर वीडियो यहाँ पे मिल जाएगी। व्हाट्सएप चैनल यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं इस लिंक के ज़रिए, वहाँ पे भी आपको मालूमात मिल जाएंगी। अब आपके पास आ, ऐसे तमाम स्टूडेंट जिनका एडमिशन हो चुका है, कंफर्म हो चुका है, कुछ अभी भी बाकी हैं, तो जो बाकी हैं उनके लिए ये है कि अभी परेशान ना हो, उनका एडमिशन भी हो जाएगा। तो जिनका हो चुका है आप उनका उनके लिए ये है वीडियो। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हमारा जो स्कीम ऑफ स्टडी है, और मैं यहाँ पे इसलिए आया हूँ कि आपको दिखाऊँ कि यहाँ पे हमारा जो प्रोग्राम है वो इंग्लिश Applied Linguistics है और BS है। यह ज़ाहिर है मास्टर डिग्री अब बराह रास्त नहीं होती, BS के पाँचवें सेमेस्टर में आप आते हैं। तो यहाँ पे जो LMS है आपका, अगर आप होम पेज के ऊपर आएँ और अगर अभी तक आपने कोर्स सिलेक्शन वगैरह नहीं की तो आपको यहाँ पे एक तो सब्जेक्ट नज़र आएंगे। अगर आपने कर ली हुई है तो फिर आपको यहाँ पे तीन चार या जितने भी आपने सब्जेक्ट सेलेक्ट किए हैं वो होम पेज के ऊपर आ जाएंगे। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे आपको मैं बताऊँ कि आपका जो ड्यूरेशन है वो कितना लग रहा है। तो उसके लिए आपने जाना है ग्रेड बुक के ऊपर और यहाँ पे आपने फ़िलहाल जो यहाँ पे एक्टिव बटन है वो मिड टर्म रिजल्ट है के ऊपर है, लेकिन आपने यहाँ पे ग्रेड बुक के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आप देखेंगे तो ये जो एरिया है ये वाला आपके काम का है। साथ ही हम कैलकुलेटर भी ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे हम देखें कैलकुलेटर, तो टोटल जो रिक्वायर्ड हैं डिग्री के लिए वो हैं 134, 134 और जो एग्जाम्प्ट हुए हैं यहाँ पे 37 है, माइनस कर देंगे 37। ये जो एग्जाम्प्टेड कोर्सेज हैं ये किसी के कम हैं किसी के ज़्यादा हैं, ये डिपेंड करता है डिग्रीज़ के ऊपर जो आपने पहले की है। अब हम इसको इक्वल करते हैं तो 97 जो है वो आपके क्रेडिट आवर्स बनते हैं जो रिमेनिंग आपको कंप्लीट करने हैं। तो मैक्सिमम जो क्रेडिट लिमिट्स है वो 21 की है। अगर आप इस 97 को 21 से डिवाइड करें, तकसीम कर लेते हैं 21, तो आपके यहाँ पे कम अज़ कम भी पाँच सेमेस्टर लगेंगे आगे डिग्री कंप्लीट करते हुए। लेकिन अगर आप आसानी के साथ आगे चलना चाहते हैं, कम सब्जेक्ट के साथ जाना चाहते हैं, तो एक आधा सेमेस्टर आपका ज़्यादा भी लग सकता है, यानी पाँच की बजाय छः भी लग सकते हैं। वो डिपेंड करता है कि आप कितने कितना कोर्स सिलेक्शन करके जाते हैं।
तो ये यहाँ पे एक तो चीज़ क्लियर हो गई कि जो हमने आपकी जो डिग्री ड्यूरेशन है वो आपने किस तरह कैलकुलेट करनी है। अब सेकंड चीज़ course selection. Course selection simply एक और चीज़ मैं यहाँ पे आपको बता दूँ कोर्स सिलेक्शन से पहले आपने माई स्टडी स्कीम के ऊपर आना है और फिर आप देखेंगे कि कुछ लोगों को कोर्स एग्जाम्पशन की मेल नहीं मिलती, वो कहते हैं हमें आई नहीं है। तो अगर आप कंफर्म करना चाहते हैं कि आपकी आपको एग्जाम्पशन मिली है आ, या दूसरे लफ्ज़ों में कह लें कि पाँचवें सेमेस्टर में एडमिशन हुआ है, तो फिर आप आएंगे यहाँ पे माई स्कीम ऑफ स्टडी में और यहाँ पे देखेंगे तो आप बहुत सारे कोर्सेज़ के सामने एग्जाम्प्टेड लिखा हुआ आपको मिलेगा। एग्जाम्प्टेड का मतलब है कि आप आपने वी यू में ये वाले सब्जेक्ट नहीं पढ़ने, यूँ समझ लें कि ये आपको ऑलरेडी जो पीछे आपने ग्रेजुएशन की होगी तो उसकी बेस के ऊपर ये ऑलरेडी पास आउट कर दिए गए हैं। जो पेंडिंग्स हैं वो आपने करने हैं। अब वो पेंडिंग एक सीक्वेंस से भी हो सकते हैं और इसी तरह भी हो सकते हैं कि पहला सेमेस्टर है उसमें से तीन एग्जाम्प्ट है, आ, चार पेंडिंग शो हो रहे हैं, फिर अगले में भी तीन पेंडिंग तीन एग्जाम्प्टेड हैं और आगे जाएं तो उसमें भी तीन एग्जाम्प्टेड है और तीन पेंडिंग हैं। तो आपने कोर्स सिलेक्शन सीक्वेंस के साथ करनी है, यानी एक सीक्वेंस करेंगे कि जैसे पेंडिंग है ये वाला पेंडिंग कर लिया, ये भी, ये भी और फिर ये भी, इस तरह करके। तो अब हम चलते हैं कोर्स सिलेक्शन की तरफ और यहाँ पे हमारे साथ ही जो बटन है नीचे कोर्स सिलेक्शन, जब आप इस पेज के ऊपर आते हैं तो इस तरह का आपको आता है और यहाँ पे लिमिट है कि यहाँ पे इनका 37 क्रेडिट एग्जेम्प्टेड लिखा हुआ है। और यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ जो क्रेडिट अर्न होगा ना, अर्न का मतलब है कि जब आप वी यू में पहला सेमेस्टर पास आउट करेंगे, आप जितने भी सब्जेक्ट रख के पास आउट करेंगे तो हर सब्जेक्ट के अगेंस्ट आपको तीन क्रेडिट आवर्स मिलते हैं और वो यहाँ कैलकुलेट होके यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो पहला सेमेस्टर यहाँ पे आ रहा है। बहुत सारे स्टूडेंट पूछते हैं जी पहला क्यों है, चूँकि वर्चुअल यूनिवर्सिटी में आप आए, नए आए हैं और पहला सेमेस्टर आपका यहाँ है तो यहाँ पे पहला ही आएगा। जब आप दूसरे सेमेस्टर में जाएंगे तो दो हो जाएगा। इसका मतलब ये नहीं है कि जो एग्जाम्प्टेड हैं वो यहाँ पे वो पाँचवा लिखते हैं, चौथा लिखते हैं, ठीक है। वर्चुअल यूनिवर्सिटी ने अपने सेमेस्टर यहाँ से काउंट करने हैं आपके। टोटल क्रेडिट हावर्स लिखी हुई है इक्कीस की है। एक बुक के अगेंस्ट आपके तीन क्रेडिट आवर्स होते हैं यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है, तो यानी मैक्सिमम आप यहाँ पे सात बुक्स भी ले सकते हैं, तो ये आपकी मर्ज़ी है। तो मेरी रिकमेंडेशन ये है कि अगर आपने फुल टाइम स्टडी करनी है तो फिर सब्जेक्ट ज़्यादा लें, अगर आपने जॉब भी करनी है साथ में तो पहले सेमेस्टर में कम से कम थोड़े रखें ताकि आपको वर्चुअल यूनिवर्सिटी का सिस्टम समझ आ जाए और फिर आगे आप पूरी स्पीड के साथ, एनर्जी के साथ आगे बढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे कोर्स सिलेक्शन के लिए आपने इस बटन को अगर रेड हो जाता है तो इसका मतलब ये सब्जेक्ट माइनस हो जाता है। तो इस तरह आपने ग्रीन करके आ, इस तरफ को राइट साइड को क्लिक करके याद रखेंगे जो V U zero zero one का सब्जेक्ट है ना, ये तो हर हाल में आपके पहले सेमेस्टर में वी यू में आते हुए आना है और ये प्री सिलेक्टेड होता है, आप इसको क्लोज़ नहीं कर सकते। यहाँ पे देखें तो बटन काम ही नहीं कर रहा।
तो आ, इसका कोई एग्ज़ाम भी नहीं होगा, इसका कोई पेपर नहीं होगा, इसकी कोई असाइनमेंट नहीं होगी, इसका कोई क्विज़ नहीं होगा, जस्ट बारह तेरह वीडियोस होंगी, देखनी होंगी। तो यूँ समझ रहे हैं कि आपने इस सब्जेक्ट को V U zero zero one को काउंट नहीं करना, लेकिन ये होगा आपके साथ लाजमी। तो इसके अलावा बाकी कितने बचते हैं? एक, दो, तीन सब्जेक्ट हैं। अगर आप पहले सेमेस्टर में चार रखना चाहते हैं तो फिर V U zero zero one के अलावा चार कर लेंगे आप। तो टोटल तो यहाँ पे पाँच नज़र आ रहे हैं, लेकिन आपने इसको सब्जेक्ट एज ए सब्जेक्ट नहीं लेना। इसमें जस्ट वीडियो देखनी है, आप दो तीन घंटों में इसको क्लियर कर सकते हैं। बाकी इसके अलावा जो चार सब्जेक्ट हैं जिनके तीन तीन क्रेडिट आवर्स हैं, उनके असाइनमेंट होंगी, क्विज़ होगा, एमडीबी होगा और साथ में मिड टर्म होगा, फाइनल टर्म होगा, यानी प्रॉपर जैसे चीज़ें होती हैं तो इस तरह। यहाँ पे फ़िलहाल हमने इस तरह से कोर्स सिलेक्शन करके और यहाँ पे सेव कर दिया। अब आपके ऊपर है, आप ज़्यादा करना चाहते हैं सब्जेक्ट या कम करना चाहते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है। तो लोड करेंगे और लोड करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे टोटल देखेंगे पांच सब्जेक्ट आ रहे हैं। V U zero zero one जैसे मैंने बताया कि इसके बारे में परेशान नहीं होना, ये सिंपल सब्जेक्ट है और जस्ट वीडियोस देख के आपको पास आउट कर देंगे। बाकी ये चार जो होंगे या पाँच आप रखते हैं या छः रखते हैं तो छः भी रख सकते हैं आप V U zero zero one के अलावा, सात नहीं रख सकते क्योंकि सात अब करेंगे तो इक्कीस क्रेडिट आवर्स हो जाएंगे इन सब्जेक्ट के और ये मिला के बाईस हो जाएगा, तो बाईस नहीं होंगे, इक्कीस तक ही हो सकते हैं। यानी पहले सेमेस्टर में आप V U zero zero one के अलावा छः सब्जेक्ट BS English वाले रख सकते हैं। तो ये थी आज की video B S fifth semester English की तरफ, और इसमें हमने आपको बता दी कि कोर्स सिलेक्शन कितनी आ, कर सकते हैं, डिग्री ड्यूरेशन किस तरह कैलकुलेट कर सकते हैं, और बाकी जो रह गई क्लासें, अभी सारा डाटा डिसेबल है। यकीनन जो भी स्टूडेंट एल एम एस ओपन करता है वो कहता है कि जी डाटा नहीं अवेलेबल, तो मैं हर दफ़ा ही कहता हूँ कि इंशाल्लाह चौदह से पहले पहले, चौदह को क्लास है, यानी ये जो आपके बाकी पाँच छः दिन बाकी हैं इस दौरान ही आपका जो डाटा अवेलेबल होना शुरू हो जाएगा और चौदह को आपके पास सारी चीज़ें होंगी। तो फिर आ, क्लास लेने का तरीका कैसे होगा वो वीडियो आपको इंशाल्लाह मिल जाएगी। तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और एलएमएस के अंदर आपने अपनी हर चीज़ को चेक कर लेना है, नाम वगैरह ये वो इस तरह की सारी चीज़ें, ताकि ऐसी चीज़ें साथ ना चलती जाएं, यानी स्पेलिंग का मिस्टेक है या डेट ऑफ बर्थ की करेक्शन की ज़रूरत है तो वो अभी आसानी के साथ हो सकता है। तो यहाँ पे वीडियो ख़त्म करते हैं। जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन को लाजमी ऑन कर लें, क्योंकि अगली वीडियो तब भी आपको मिलेगी जब आपने ये सारा कुछ किया होगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।